आप देख रहे हैं Jai Bharat TV.
लोकसभा चुनाव की तरह इस बार भी हरियाणा में एग्जिट पोल पूरी तरह से गलत साबित हुए और जो नतीजे सामने आए उसमें भाजपा ने अपनी 10 सालों की सत्ता विरोधी लहर को काम नहीं करने दिया। जनता ने एक बार फिर विश्वास जताया BJP पर और नायब सिंह सैनी, जिन्हें अब चुपचाप सैनी भी कहा जा रहा है, वो इसलिए क्योंकि वो चुपचाप अपना काम करते रहे। एक दिन पहले उन्होंने कह भी दिया था कि मतपेटियां खुलने दीजिए, ईवीएम मशीन खुलने दीजिए, आंकड़े आएंगे और BJP सरकार में लौटेगी। कुछ ऐसा ही हरियाणा में हुआ है। तो एग्जिट पोल फेल, कांग्रेस का अपना अंदरूनी सर्वे फेल, BJP का अंदरूनी सर्वे भी फेल, क्योंकि ये भी बताया जा रहा है कि BJP के अपने इंटरनल सर्वे में भी भाजपा की हालत पतली थी, वो भी फेल हो गया और जनता ने भर भर के सत्ताधारी दल भाजपा को हरियाणा में एक बार फिर सिरमौर बना दिया। अब कहानी कांग्रेस की भी है, क्यों चुनाव हार गई कांग्रेस हरियाणा का, जब हर किसी को ये लग रहा था, जो थोड़ी बहुत भी राजनीतिक समझ रखता है वो ये कह रहा था कि हरियाणा में तो वाइट वॉश हो जाएगा और BJP सत्ता से दूर जा रही है और कांग्रेस बड़े बहुमत के साथ, एक अच्छे मैंडेट के साथ हरियाणा में सरकार बनाने जा रही है, 10 साल का सूखा खत्म होने जा रहा है। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। इसके कारण क्या थे? कांग्रेस के लिहाज से अगर बात की जाए तो राहुल गांधी का देरी से हरियाणा में कूदना और आकर रोड शो करना, केवल क्या डोर टू डोर कैंपेन उस तरह से कांग्रेस कर पाई जिसे करना चाहिए था? क्या केवल जो एक लहर, जो परसेप्शन सोशल मीडिया पर बन रहा था, उसी के मुगालते में आकर कांग्रेस गच्चा खा गई हरियाणा में, उस पर आप सवाल उठने लगे। दूसरी तरफ BJP जो कहीं भी चर्चाओं में भी नहीं थी, न एग्जिट पोल में थी, न अपने इंटरनल इंटरनल सर्वे में थी, न कांग्रेस के सर्वे में थी, न लोगों की बातचीत में थी, हर कहीं पर यही चर्चा हो रही थी कि 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी है और तमाम जो केंद्र की जो योजनाएं हैं, चाहे वो अग्निवीर हो, किसानों का मसला हो, पहलवानों का मसला हो, इन तमाम मुद्दों पर जनता वोट करेगी तो BJP का तो सूपड़ा साफ होने वाला है।
हर कोई यही अंदाजा लगा रहा था, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। BJP जो अपने माइक्रो मैनेजमेंट के लिए जाने जाती है, क्या एक दफा और भाजपा ने यह साबित कर दिया है। लोकसभा चुनाव में जो नतीजे BJP के लिए आए वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे और उस झटके से भाजपा अभी तक उबर नहीं पाई थी। लेकिन अब हरियाणा ने जो कुछ भाजपा को दिया है वो अब BJP में बहुत कुछ बदल देने वाला है, क्योंकि आने वाले समय में BJP को राष्ट्रीय अध्यक्ष मिलना है और उसी को लेकर अब तक चर्चा हो रही थी। और संघ जिस तरीके से Modi और अमित Shah पर हावी होता जा रहा था, इस बीच लगातार बैठकों का दौर चल रहा था और ये बताया जा रहा था कि आने वाले समय में जब दिसंबर में BJP के जो अंदरूनी चुनाव हैं वो हो जाएंगे और भाजपा को राष्ट्रीय अध्यक्ष मिलेगा, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष संघ के वीटो से बनेगा। अब उसमें अलग-अलग तरह की चर्चाएं चल रही थी, अलग-अलग नाम चल रहे थे और सभी ये कह रहे थे कि संघ का नाम ही होगा, वो फिर चाहे संजय जोशी हों, वो फिर चाहे वसुंधरा राजे हों, या फिर वो देवेंद्र फडणवीस हों या शिवराज सिंह चौहान हों। संघ की इजाजत के बिना अब भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं बना पाएगी, यही कहा जा रहा था। क्यों? क्योंकि लोकसभा चुनाव में BJP को झटका लगा था, Modi अमित Shah कमजोर बन गए थे, क्योंकि केंद्र में ही अल्पमत में सरकार आई तो उस समय फिर चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार के साथ को लेकर केंद्र की सरकार इस समय सस्टेन कर रही है, इसलिए संघ का दबदबा ज्यादा हो गया, ये कहा जा रहा था। और हरियाणा चुनाव, महाराष्ट्र का चुनाव, झारखंड का चुनाव, जम्मू कश्मीर का चुनाव निपटने के बाद संघ अपने किसी एक नाम को भाजपा की राष्ट्रीय अध्यक्ष की कुर्सी में बिठाने जा रहा है, ये चर्चाएं चल रही थी। तो क्या अब इन चर्चाओं पर रोक लगेगी? क्योंकि यहां से अब स्थिति बदल गई है, अब हालात बदल गए हैं BJP के भीतर। हरियाणा को भाजपा ने, अमित Shah ने, प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने जीत लिया है। पीएम नरेंद्र Modi, अमित Shah की रणनीति के तहत हरियाणा का चुनाव लड़ा गया और उस रणनीति में दोनों कामयाब हुए, तो पहली बाधा तो दूर हो गई। यानी कि जो संगठन, भाजपा का वर्कर, लोगों में केंद्र सरकार के प्रति जो असंतोष पैदा हो रहा है, जिसकी चर्चा की जा रही थी, उस असंतोष को क्या खत्म करने में कामयाब हो गए प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi. एक बड़ी बाधा अमित Shah Modi ने अब पार कर ली है और इसका असर महाराष्ट्र में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि महाराष्ट्र में शिंदे गुट, शिवसेना शिंदे गुट, जो कि सात सांसद अपने पास रखता है, उस गुट की जो मोनोपोली चलने वाली थी महाराष्ट्र में BJP के साथ टिकट बंटवारे को, उस पर विराम लगा है। बताया तो ये भी जाता है कि हो सकता है कि बिहार का चुनाव भी महाराष्ट्र झारखंड के साथ करा दिया जाए, हालांकि अगले साल होने हैं, लेकिन वहां सारे राजनीतिक दल बिल्कुल इस तरह से चुनावी मैदान में अभी से कूद गए हैं जैसे कि चुनाव अभी सामने होने वाले हैं, हालांकि एक साल का वक्त है। तो अगर वो जल्दी चुनाव होते हैं बिहार के, तो वहां भी नीतीश बाबू के साथ जो बार्गेनिंग होनी है उसमें भाजपा का पलड़ा अब मजबूत रहने वाला है। तो आने वाले समय के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi और अमित Shah के लिए हरियाणा की जीत संजीवनी साबित होने वाली है, और खासकर तब जब भाजपा का अध्यक्ष चुना जाना है और संघ लगातार दबाव बना रहा था, अब संघ को बता दिया जाएगा कि हमने हरियाणा का चुनाव लड़कर आपको दिखा दिया और सारे एग्जिट पोल फेल कर दिए, लोगों के इंटरनल सर्वे फेल कर दिए, आपका खुद का सर्वे हमने फेल करके दिखा दिया, हमारा जो माइक्रो मैनेजमेंट था, हमारे जो कार्यकर्ता जिस तरह से काम कर रहे थे, और जनता में अभी भी प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के प्रति लगाव है, वो बंधन अभी भी बंधा हुआ है, लोग उस बंधन से बंधे हैं, वोटर बंधा हुआ है और उसका विश्वास अभी कायम है। भले ही लोकसभा चुनाव में सीटें कम रह गई हों, लेकिन विधानसभा के चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi और अमित Shah का जलवा कायम है। ये बात अब संघ के सामने रखी जाएगी। तो आने वाला वक्त BJP के अंदरूनी चुनावों के लिए और केंद्र की भाजपा सरकार, एनडीए की सरकार में Modi का प्रधानमंत्री होना, ये तमाम चीजें उनको बलवती करने वाली है आज की जीत हरियाणा की। इसलिए अब संघ को भी क्या अपनी रणनीति बदलनी पड़ेगी और इस चुनाव का असर महाराष्ट्र झारखंड में किस तरह से होगा, बिहार के चुनाव को लेकर अब BJP कितनी मजबूत हो चुकी है। चुनाव से पहले सीट बंटवारे की सबसे बड़ी दिक्कत थी महाराष्ट्र में और बिहार में भी वही स्थिति होने वाली थी, तो वहां पर अमित Shah एक बाजी तो जीत चुके हैं। इस खबर में मेरे साथ बस इतना ही। किसी और मुद्दे के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए Jai Bharat TV. नमस्कार।